आप लोग का स्वागत है Gulf Idea चैनल में। अगर आप मेरे चैनल से रोज़ नई अपडेट लेना चाहते हैं कतर के बारे में तो अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर दें। दोस्तों, जो कतर की पहली अपडेट आ रही है, जो कतर में अभी फीफा वर्ल्ड कप हो रहा था, तो दोस्तों टोटल कतर में छः लाख से भी ज़्यादा वहाँ पे लोग विज़िट किए हैं, जो कि अलग अलग देश से लोग विज़िट किए हैं। दोस्तों सबसे ज़्यादा जो विज़िट किए हैं वो सऊदी अरब से सोलह परसेंट लोग आए हैं और इंडिया से आठ परसेंट और यूएसए से सेवन परसेंट और यूके से छः परसेंट और मैक्सिको से पाँच परसेंट और अर्जेंटीना, इजिप्ट, ईरान, फ्रांस और कुवैत से लगभग लगभग टेन परसेंट। और सबसे ज़्यादा जो सबसे ज़्यादा वहाँ पे लोग फीफा वर्ल्ड कप मैच देखने के लिए आए हैं वो सऊदी अरेबिया से लोग आए हैं। टोटल दोस्तों 2.95 मिलियन टिकट वहाँ पे बे, बेचा गया है। मतलब दोस्तों वहाँ पे लगभग लगभग तीन लाख टिकट, तीस लाख टिकट को बेच दिया गया है। और फिर दोस्तों ये जो मैच हो रहा था ये बहुत बड़ा मैच था, जो कि वहाँ पे जब मैच हो रहा था तो वहाँ पे बहुत सारी गंदगी भी फैल गई थी, जो कि 80 परसेंट जो जो वेस्ट प्रोडक्ट है, मतलब जो कूड़ा कचरा को लेकर 2000 टन लगभग वहाँ पे वेस्ट को कलेक्ट कलेक्ट किया गया है और उससे फिर रिसाइकल भी कर दिया गया। मतलब दोस्तों जो भी फालतू चीज़ें थी, जो भी कचरा थी, उसे भी यूज़ में मतलब इस्तेमाल में लाने के लिए भी दोबारा उसे बना दिया गया है। मतलब दोस्तों ये कतर की बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही तारीफ़ की जा रही है, क्योंकि दोस्तों जो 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 पूरे वर्ल्ड में फीफा वर्ल्ड कप जो हो रहा था, लगभग छः लाख लोग वहाँ पे विज़िट किए थे। इसके कारण वहाँ पे अस्सी परसेंट दो हज़ार टन वहाँ पे कूड़ा कचरा जमा हो गया था, तो इसके कारण उसे फिर से रिसाइकल कर दिया गया है, मतलब इसे फिर से लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर दोस्तों कतर की जो अगली अपडेट आ रही है, जो Hamad international airport है, अभी तक सबसे ज़्यादा वहाँ पे बारिश हुई है, जो कि कतर मेट्रोलॉजी ने ये आंकड़ा पेश किया है। मतलब दोस्तों अभी तक सबसे ज़्यादा जो कतर में जो बारिश हुई है वो Hamad international airport पर एयरपोर्ट में हुई है, जो अभी तक सबसे ज़्यादा हाईएस्ट माना जा रहा है। फिर कतर की जो अगली अपडेट आ रही है, टोटल वहाँ पे फिफ्टी एट क्रूज जो मतलब जो दो दोहा पोर्ट में है, मतलब दोस्तों टोटल लगभग लगभग साठ ऐसे जहाज़ हैं जो कि पानी में चलने वाली, उसे जो आने वाले मौसम जो वहाँ पे जो आने वाले जो मौसम है उसे टोटल लगभग वहाँ पे सा साठ जहाज़ को चलाया जाएगा, जो कि जो कि अभी तक सबसे ज़्यादा सरकार ने ये फैसला लिया है कि लगभग साठ ऐसे जहाज़ को चलाया जा जाएगा जो कि बिजनेस में इजाफा हो। तो दोस्तों ये कतर की बहुत ही बेहतरीन अपडेट रही आज की, और इसी तरह रोज़ आप मेरे चैनल से नई अपडेट लेना चाहते हैं कतर के बारे में तो अभी आप मेरे चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि जो लोग भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए जल्दी से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।